Hello, mission success YouTube channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं हूं अरविंद। आज मैं आपके लिए कुछ साइंस का इम्पोर्टेंट का क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो आपका आने वाला एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए पहला क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। ये रहा आपका पहला question, which is called master gland. आपको सबको पता होगा मास्टर ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड को बोला जाता है। यह हमारा सबसे स्मॉलेस्ट ग्लैंड भी होता है, स्मॉलेस्ट ग्लैंड भी पिट्यूटरी ग्लैंड होता है। ये कहाँ दिखने को मिल जाएगा आपको? ब्रेन के अंदर दिखने को मिल जाएगा। ब्रेन के पास एक चीज़ है, मतलब एक पार्ट है ब्रेन का, हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के पास ब्रेन के अंदर आपको पिट्यूटरी ग्लैंड दिखने को मिल जाएगा, जो आपका सबसे छोटा भी होता है और मास्टर ग्लैंड भी होता है। देखिए जो आपका ग्लैंड होता है ये हमको, हम उसको दो कैटेगरी में डिवाइड किए हैं। एक होता है एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक होता है एंडोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन एक होता है एंडोक्राइन। ये दो टाइप का आपका ग्लैंड दिखने को मिल जाएगा। ये एक्सोक्राइन का ग्लैंड क्या होता है, उनका काम क्या होता है, ये एंजाइम सिक्रेशन करते हैं। और लेकिन एंडोक्राइन ग्लैंड क्या करते हैं, ये हार्मोन सिक्रेशन करते हैं। ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है। एक्सोक्राइन जो है ये एंजाइम और एंडोक्राइन जो है ये हार्मोन हमारा बॉडी में सिक्रेशन करते हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड का और एक मेन फीचर्स हो गया, जैसे कि ये डक्ट, डक्ट उनके पास होता है, लेकिन एंडोक्राइन के पास डक्ट नहीं होता है, यानी डक्ट लेस होते हैं। डक्ट का मतलब पाइप उनके पास नहीं होता है, इनके पास पाइप होता है। एक्सोक्राइन वालों ने जो भी कुछ एंजाइम सिक्रेशन करेंगे वो एक पाइप के माध्यम से या नली के माध्यम से कोई एक टारगेट पॉइंट पर यानी ब्लड पे मिलाएंगे एक्सोक्राइन ग्लैंड वाला। लेकिन एंडोक्राइन ग्लैंड के पास कोई भी डक्ट नहीं होता है, कोई भी पाइप नहीं होता है, वो जो भी कुछ हार्मोन सिक्रेशन करते हैं वो डायरेक्ट ब्लड में मिला देते हैं। ये कंसेप्ट आपको अच्छे से याद होना चाहिए। देखते हैं अभी जो ऑप्शन को थोड़ा डिस्कस करते हैं, जैसे कि आपका थायराइड ग्लैंड हो गया। थायराइड ग्लैंड जो है आपका नेक के अंदर है, नेक, नेक के पास होता है। थायराइड ग्लैंड में एक रोग होता है जिसको बोलते हैं गोइटर। गोइटर या गेंगा रोग इसको बोलते हैं। जब ये आयोडीन के कमी से होता है, आयोडीन जो है इसका कमी से आपको गेंगा रोग या गोइटर रोग होता है। ये थायराइड ग्लैंड को अफेक्ट करता है। ये आयोडीन कमी होने से कमी होने के कारण आपका जो थायराइड ग्लैंड है वो ढंग से काम नहीं कर पाता है, इसीलिए एक रोग हो जाता है, इसको बोलते हैं गोइटर रोग। ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। और ये है लीवर। लीवर आपका ह्यूमन के अंदर सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होता है, लार्जेस्ट ग्रंथि होता है लीवर, ठीक है।
और ये पानक्रियाज जो है इसको हम मिक्स ग्लैंड बोलते हैं। मिक्स ग्लैंड क्यों बोलते हैं? मिक्स ग्लैंड इसलिए बोलते हैं जो आ, हम देखें ये ये बोथ एक्सोक्राइन भी होता है एंड एंडोक्राइन भी होता है। मतलब ये एंजाइम भी सिक्रेशन करता है और हार्मोन भी सिक्रेशन करता है, इसीलिए इसको आ, जो आपका मिक्स ग्लैंड बोला जाता है। देखिए पानक्रियाज जो होता है, पानक्रियाज के अंदर जो सेल्स है जिसको हम जो आइसोलेट सेल्स भी बोलते हैं, इसके अंदर अल्फा सेल होता है, बीटा सेल बीटा सेल होता है, गामा सेल होता है, ऐसे सेल सब पानक्रियाज के अंदर आपको दिखने को मिल जाएगा। एक होता है इंसुलिन। पानक्रियाज जो है इसके अंदर इंसुलिन प्रोड्यूस होता है। एक होता है ग्लूकागोन, ग्लूकागोन भी तैयार होता है पानक्रियाज के अंदर। इंसुलिन जो है पानक्रियाज का बीटा सेल बनाता है और ग्लूकागोन जो है पानक्रियाज का अल्फा सेल बनाता है। ये आपको याद होना चाहिए। ये जो इंसुलिन आपको पता ही होगा, इधर बता देता हूँ फिर भी। इंसुलिन जो है आपका एक्स्ट्रा ग्लूकोज को ये ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। ये कहाँ स्टोर करता है? ये ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके ये लीवर में स्टोर करता है, ठीक है। ये कहाँ स्टोर करता है? लीवर में। लेकिन आप फिर जो इसका रिवर्स मतलब ग्लाइकोजन को फिर ग्लूकोज में कौन कन्वर्ट करता है? ये आपका ग्लूकागोन करता है, ग्लूकागोन करता है जो पानक्रियाज का अल्फा सेल जिसको तैयार करता है। ये आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए। इसलिए पानक्रियाज को हम मिक्स्ड ग्लैंड बोलते हैं, जो एंजाइम भी सिक्रेशन करता है और हार्मोन भी सिक्रेशन करता है। ये आपका पिट्यूटरी ग्लैंड हो गया। इधर थोड़ा देख लीजिए जो कुछ इंपॉर्टेंट ग्लैंड है जो इधर आप देख सकते हैं, हाइपोथैलेमस के पास आपका पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, जिसको हम मास्टर या स्मॉलेस्ट ग्लैंड भी बोला जाता है, ब्रेन में है ये। आपका थायराइड ग्लैंड बताया अभी, ये नेक में है, जो आपका गोइटर रोग भी होता है इसको आयोडीन की कमी से। पानक्रियाज जो बताया अभी, ये मिक्स ग्लैंड होता है। मिक्स मतलब एक्सोक्राइन एंड एंडोक्राइन ग्लैंड होता है। ए, इधर देखिए एड्रेनल ग्लैंड, एड्रेनल ग्लैंड जो है इधर है, एब्डोमेन में है। जो एड्रेनल ग्लैंड है ये सिक्रेशन करता है एड्रेनालिन हार्मोन। ये जो एड्रेनालिन हार्मोन जो है ये क्या करता है, इसका काम है, ये भी कभी कभी पूछ लेता है। एड्रेनल ग्लैंड को हम fight flight fight flight gland भी बोलते हैं। इसका मतलब ये है जो एड्रेनल ग्लैंड है एड्रेनालिन हार्मोन सिक्रेशन करता है, वही हार्मोन क्या करता है, अगर आप थोड़ा सा इमोशन इमोशनल हो जाओगे, ये एड्रेनालिन हार्मोन क्या करेगा, आपको ज़्यादा इमोशनल करा देगा। अगर आप थोड़ा सा गुस्सा हो जाओगे तो एड्रेनालिन हार्मोन क्या करेगा, आपको थोड़ा ज़्यादा गुस्सा दिला देगा। अब अगर आप रो रहे होंगे तो ज़्यादा रो रुलाएगा वो जो है एड्रेनालिन हार्मोन, ये आपको याद होना चाहिए। इसलिए इसको fight flight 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 gland भी बोला जाता है। ये आपका पिनियल ग्लैंड हो गया ब्रेन के अंदर, थाइमस ये हो गया इधर, आपका ओवरी टेस्टिस मेल में होता है, ठीक है।
चलिए next question, how many molar teeth are present in adult. देखिए एक कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, इसके बाद इसका आंसर करना। ये इधर देखिए, आपका जो, अ, डेंटल फार्मूला होता है, डेंटल फार्मूला होता है एडल्ट के अंदर two one two three divide में टू वन टू थ्री, सिर्फ इक्कीस तेईस आपको ऐसे याद होना चाहिए। एक कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, ये डायग्राम में अच्छा से देखिए, ये दो डायग्राम है, मैं आपका ऊपर जो का ये एक ही तरफ वाला हिस्सा समझाऊंगा, तो आप एक ही तरफ का हिस्सा समझाऊंगा। तो हम इसको पहले चार भाग में बांट दिए, ऊपर या नीचे, ये पह-, पहला पार्ट, ये दूसरा पार्ट, ये तीसरा पार्ट, ये चौथा पार्ट। तो हम पहला पार्ट को समझ जाएंगे तो ये सब हम समझ जाएंगे। देखिए इक्कीस तीस क्या, क्या होता है, हमारा जो बॉडी के अंदर तीन चार टाइप का दांत होता है। एक होता है इंसीजर, एक होता है कानाइन, एक होता है प्रीमोलार, एक होता है मोलार। ये चारों टाइप का दांत आपका एडल्ट के अंदर दिखने को मिल जाएगा। देखिए ये जो पहला वाला दांत है, ये देखिए ये जो पहला वाला दांत, दांत है इधर, अ, डायग्राम में, ये होता है आपका इंसीजर। ये पहला वाला दो दांत जो है आपका इंसीजर में आता है। और इसके बाद आपका जो एक ही दांत इधर देख सकते हैं इंसीजर के पास, ये होता है आपका कानाइन टीथ, एक ही होता है। मतलब इंसीजर का मतलब दो था, इसलिए हम दो लिखें, कानाइन का मतलब एक ही था इसलिए एक, एक लिखे। इसके बाद जो देख सकते हैं ये जो दो हैं, ये दो, ये होता है आपका pre molar, first molar, second molar. इसके बाद लास्ट जो तीन होता है, ये तीन, ये होता है आपका molar teeth, first molar, second molar and third molar. Third molar को हम विजडम टीथ भी बोलते हैं, ये आपको याद रखना है। तो कितना कुल हो गया, दो, इधर देखिए दो एक तीन दो पाँच तीन आठ, मतलब एक ही साइड में आपको कुल कितना दांत मिल गया, टोटल आठ दांत मिल गया। तो ये साइड में आठ होगा, तो ये साइड में भी आठ होगा, ये साइड में भी आठ होगा, ये साइड में भी आठ, टोटल कुल कितना होगा, थर्टी टू दांत एडल्ट के अंदर आता है। तो आप इधर से भी निकाल सकते हैं ये फॉर्मूला से। एक साइड में आपका इंसीजर कितना हो गया, इधर देखिए इंसीजर आपका हो गया दो, ये फॉर्मूला के हिसाब से कानाइन हो गया एक, प्री मोलार हो गया फिर दो, आ, मोलार हो गया तीन। मतलब एक ही साइड में ये बता रहा हूँ, जो का एक ही साइड में, इधर बताया एक ही साइड में होता है, ये एक ही साइड में सिर्फ। तो इंसीजर कितना दो, कानाइन कितना एक, प्री मोलार कितना हो गया आ, दो, और मोलार कितना हो गया तीन, यानी एक ही साइड में। चार साइड में होगा तो इसमें चार गुना कर दीजिए, चार में इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। और इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है देखिए इधर, क्वेश्चन ये पूछा है मोलार कितना है। अभी देखें इंसीजर टोटल था कितना हमारा, दो गुना में चार यानी आठ इंसीजर, और कानाइन हो गया एक गुना में चार यानी चार, कानाइन, और एक गुना, ये दो गुना में फिर चार हो गया, आठ हो गया क्या प्री मोलार, और मोलार हो गया तीन गुना में चार यानी बारह आपका सही आंसर रहेगा। ये होता है एडल्ट के अंदर। लेकिन चाइल्ड के अंदर ये भी समझ समझ लीजिए, चाइल्ड का डेंटल फार्मूला जो होता है टू वन जीरो टू होता है, मतलब टू होता है उसका इंसीजर दांत होता है और एक होता है कानाइन। इनका प्री मोलार नहीं होता है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। प्री मोलार नहीं है, मोलार दांत कितना है, दो है, मतलब एक ही साइड में, एक ही साइड में हुआ, जो का एक ही साइड में हुआ तो चारों साइड में कितना हो गया, इसमें चार गुना कर दीजिए, सिंपल आपका हो जाएगा इंसीजर उनका हो जाएगा आठ, कानाइन हो जाएगा चार टोटल चाइल्ड के अंदर, और प्री मोलार हो जाएगा जीरो और मोलार हो जाएगा कितना आठ, कितना हुआ आठ आठ सोलह दूने सोलह चार बीस। तो चाइल्ड के अंदर आपको पता होगा बीस दांत होता है, मिल्क टीथ जिसको बोलते हैं, और अडल्ट के अंदर कितना हुआ बत्तीस। तो आपका सही आंसर इसमें क्या रहेगा, बारह जो हमारा मोलार टीथ होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Fungi are plant lack of, जो कवक होता है उनमें से क्या नहीं पाया जाता है, मतलब किसका कमी होता है, यह आपका आ, होता है क्लोरोफिल का कमी। देखिए आपका जो आ, एक मशरूम का एग्जाम्पल लूँगा, जो मशरूम, मशरूम जो है आप जो छत्तू घर में खा रहे हैं वो आपका कैसा दिख रहा है, कभी ग्रीन देखे हैं? नहीं देखे होंगे, तो आपका थोड़ा व्हाइट, व्हाइट के जैसे दिखाएगा। मशरूम के पास क्या नहीं होता है इसीलिए वो ग्रीन नहीं दिखता है, ए, मतलब वो होता है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल की कमी ही होता है मशरूम के अंदर, यानी फंगी के अंदर होता है। देखिए एक प्लांट सेल में तीन तरह के चीज़ होता है, एक होता है प्लास्टिड। प्लास्टिड जो है प्लांट सेल के अंदर मिलता है, एनिमल सेल के सेल में ये नहीं दिखाई देगा। प्लास्टिड का डिफरेंट टाइप है, जिसके हो गया क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट हो गया, एक होता है क्रोमोप्लास्ट भी हो गया, एक होता है ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट का जो काम है ये आपका पौधे का जो पत्ता होता है, आप लीफ वीफ वगैरह देख रहे हैं, ग्रीन कलर देता है। क्लोरोप्लास्ट क्या करता है, आपका पौधा को ग्रीन कलर देता है। क्रोमोप्लास्ट वो डिफरेंट कलर देता है, मतलब इसका अर्थ ये हो गया, जब आप एग्जाम्पल ये ले सकते हैं, आम जब पकता है, आम या पकता है, आपका एप्पल जब पकता है या लीची जब पकता है, आपका डिफरेंट कलर, आम का पीला कलर आ जाएगा, रेड कलर आ जाएगा, आपका लीची का रेड कलर आ जाएगा। जो भी डिफरेंट कलर आप देख रहे हैं पेड़ के अंदर, ये क्रोमोप्लास्ट के वजह से होता है, ठीक है। सिर्फ क्लोरोप्लास्ट के वजह से ग्रीन कलर होता है, जैसे आपका पत्ता हो गया। ल्यूकोप्लास्ट जो है ये व्हाइट कलर का होता है, व्हाइट कलर कहाँ दिखने को मिल जाएगा आपका पौधा के अंदर? आपको देखने को मिल जाएगा आपका रूट में, जो उसका जड़ है, जड़ को आप अच्छे से देखेंगे तो वो आपका व्हाइट कलर ही होता है। ये ल्यूकोप्लास्ट प्लास्ट के वजह से होता है। तो क्लोरोप्लास्ट जो है ये क्लोरोफिल से रिलेटेड है, मतलब ये ग्रीन कलर देता है। क्रोमोप्लास्ट जो है डिफरेंट कलर देता है और ल्यूकोप्लास्ट जो है आपका व्हाइट कलर देता है प्लांट को, ठीक है। तो इसका आंसर सही रहेगा क्या? क्लोरोफिल। चलिए next question, the plant that grow in saline condition. Saline condition मतलब जो नमक वाला कंडीशन होता है, ठीक है, उसको सालाइन कंडीशन बोलते हैं। सालाइन वाटर आपको पता है, सालाइन मतलब नमक वाला कंडीशन में कौन सा पौधा उगता है वो होता है आपका, उसको बोलता है होलोफाइट्स। ये आपको याद रखना है। आपका एपीफाइट जो होता है वो आ, कोई भी एक बड़ा वाला पेड़ के सहारे उगता है। मतलब ये मान चलो ये आपका कोई आम का पेड़ हो गया या कोई बरगद का पेड़ हो गया, उसके ऊपर आप देखे होंगे कभी ऐसे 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 अलग सा पौधा ऐसे ऐसे ऊपर लटे होंगे, ये होता है एपीफाइट्स। किसी के सहारे में लड़ते हैं, ये होता है एपीफाइट्स। जेरोफाइटिक प्लांट मतलब ये जो मरुस्थल में उगते हैं, जो डिजर्ट एरिया में उगते हैं, डिजर्ट एरिया में थोड़ा सा कम पानी में ये उग जाते हैं, उनको ज़्यादा पानी नहीं ज़रूरत होता है, कम पानी में भी ये एग्जिस्ट कर सकते हैं। जो डिजर्ट एरिया में उगते हैं इसको जेरोफाइटिक प्लांट बोलते हैं। जेरो मतलब सूखा, ठीक है, जेरो मतलब क्या होता है? सूखा, फाइट मतलब प्लांट, मतलब सूखा एरिया में जो प्लांट उगता है उसको जेरोफाइट प्लांट बोलते हैं। एक होता है देखिए इधर हाइड्रोफाइट्स, जो विदाउट सॉइल, विदाउट सॉइल में उगता है। विदाउट सॉइल के मतलब ये पानी में उगता है, वाटर में उगता है, सॉरी ठीक है, वाटर में उगता है मतलब आ, मिट्टी के बिना जो उगता है उसको हाइड्रोफाइट बोलते हैं, यानी वाटर में जो उगता है उसको हाइड्रोफाइट बोलते हैं। ये सारे के सारे ये आपको याद होना चाहिए। तो इसका सही आंसर सालाइन कंडीशन में कौन उगता है? Halophytes. The number of isotopes of hydrogen is, देखिए हाइड्रोजन का जो आइसोटॉप्स है तीन तरह का होता है, इधर देख सकते हैं आपका डायग्राम में। एक होता है आपका जो प्रोटियम होता है, ये, ये लिखा नहीं प्रोटियम, और एक होता है ड्यूटेरियम, एक होता है ट्रिटियम। इधर समझाने के लिए कोशिश करूंगा, देखिए इधर पहला पेज में जो प्रोटियम होता है उसका जो एटॉमिक नंबर होता है वन होता है, और मास नंबर भी कितना होता है वन होता है। एटॉमिक नंबर को सब हर टाइम हम नीचे लिखते हैं, मास नंबर को ऊपर लिखते हैं, ठीक है। और जो ड्यूटेरियम होता है उसका एटॉमिक नंबर एक ही होता है, लेकिन मास नंबर क्या होता है दो होता है, ठीक है। और आपका जो ट्रिटियम है उसका एटॉमिक नंबर होता है एक, लेकिन मास नंबर कितना होता है तीन होता है।
तो ये होता है प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, ठीक है। तो देखिए इधर डायग्राम में थोड़ा देखिए, इधर आइए, देखिए इधर देख सकते हैं, ये होता है जो ये है, मतलब इसको लिखेंगे हाइड्रोजन का वन वन वन, इसको लिखेंगे हाइड्रोजन का वन टू, इधर लिखेंगे वन थ्री, ठीक है। ये ट्रिटियम होता है, ये तीनों हाइड्रोजन का आइसोटोप होता है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, कुल कितना, the number of isotopes of hydrogen कितना हो जाएगा, तीन प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम, ठीक है। आपका जो एटॉमिक नंबर होता है किसको बोला जाता है, ये डेफिनेशन भी पूछ लेता है। आपका एक कोई भी एटम के अंदर कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है, कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है न्यूक्लियस के अंदर, उसको बोलते हैं एटॉमिक नंबर। मास नंबर किसको बोलते हैं, आपका जब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन नंबर मिलेगा आ, उनको बोला जाएगा मास नंबर। जैसे कि हम देख सकते हैं इधर डायग्राम में, ये, ये इधर देख सकते हैं डायग्राम नंबर टू में, इधर देख सकते हैं प्रोटॉन है एक, लेकिन इसके पास न्यूट्रॉन है एक, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलेगा तो कितना, एक प्लस एक कितना हो जाएगा, दो। तो इसको ड्यूटेरियम को क्या लिखते हैं, टू तो लिखते हैं, मास नंबर कितना लिखते हैं, टू लिखते हैं। तो ऐसे हो गया। इसको देखेंगे तो हाइड्रोजन इसका प्रोटॉन एक है, लेकिन न्यूट्रॉन कितना है, दो है, तो इधर मिल जाएगा प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन मिलके क्या हो जाएगा, तीन बना लेगा, इसको ट्रिटियम बोलते हैं, ठीक है। तो आपका सही आंसर ये रहेगा कितना, तीन, तीन आइसोटोप्स होता है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम, ठीक है। चलिए, which noble gas don't does not don't exist हो, जो भी हो, मतलब इनमें से कौन सा नोबेल गैस जो है वो हमारा जो वायु में नहीं पाया जाता है, ये आपका होता है रेडन। रेडन जो है आपका कैंसर ट्रीटमेंट के लिए भी यूज होता है। ये सबसे जो नोबेल गैस के अंदर, मतलब इनर्ट गैस के अंदर ये सबसे भारी होता है, हैवीएस्ट भी होता है। जितने भी आपका इनर्ट गैस होता है, नोबेल गैस होता है, इनमें से सबसे हैवीएस्ट होता है। ये कैंसर ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है और इसको ये हमारा एटमॉस्फेयर में या एयर में नहीं पाया जाता है, ठीक है। आपका कूल हो गया, जो, जो आपका नोबेल गैस कितना हो गया। नोबेल गैस को हम जीरो ग्रुप गैस भी बोलते हैं, जीरो ग्रुप। इधर आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये जो आपका ये वाला हिस्सा, ये टोटल हिस्सा, ये देखिए ये जो हिस्सा है ये आपका helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, oganesson. ये जो लास्ट वाला एलिमेंट आया ऑग्नेसन। टोटल कुल कितना हो गया, सात आपका नोबेल गैस होता है, ठीक है। एक सौ अठारह नंबर एलिमेंट ऑग्नेसन, ये भी आपको याद रखना है। देखिए तो फिर ए, तो ए, मतलब कौन सा ये इसका आंसर सही रहेगा, कौन, रेडन रहेगा सही। हीलियम जो है आपका जो बैलून के अंदर भरा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, बैलून के अंदर। आर्गन जो है आपका जो बल्ब होता है, बल्ब का जो फिलामेंट ऐसा बना होता है, फिलामेंट जो बनता है वो टंगस्टन का बनता है, टंगस्टन।
ये फिलामेंट को सेव करने के लिए हम इसके बल्ब के अंदर आर्गन गैस को भर देते हैं, ये आपको याद रखना है। जेनन जो है इसको स्ट्रेंजर गैस बोलते हैं, स्ट्रेंजर्स गैस, स्ट्रेंजर्स गैस बोलते हैं जेनन को। और रेडन अभी मैं बताया जो है आपका कैंसर ट्रीटमेंट के लिए, और सबसे भारी होता है इनर्ट गैस के अंदर, ठीक है। तो देख सकते हैं ये वाला ग्रुप को हम जीरो ग्रुप भी बोलते हैं। Thank you, आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है प्लीज़ तो लाइक कर देना। अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो आपका दोस्त, एक दो दोस्त को भी मेरा रिक्वेस्ट है शेयर कर देना, दो एक दो दोस्त को, जैसे आपको अच्छा व्यूअर्स आएंगे, अब अच्छा लाइक मिलेगा, कमेंट आएगा, तभी मेरे को दूसरा वीडियो बनाने के लिए मैं उत्साहित हूँगा। चलिए पहला दूसरा वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।